जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और अगर आप एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी है कि एनसीसी के जो फॉर्म है वो निकल चुके हैं। तो इसके अंदर क्या रनिंग रहेगी, लास्ट डेट कितनी होगी इस फॉर्म को अप्लाई करने की, या कौन सी डेट के ऊपर आपको जाना है, कहाँ पर जाना है, और ये फॉर्म निकले हैं वेस्ट बंगाल के अंदर। तो अगर आप वेस्ट बंगाल के कैडेट हैं तो इस वीडियो को पूरी देख सकते हैं ताकि आप देख सकें कि आप किस तरह से एनसीसी को ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पर। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं इतनी बात बता दूं कि आप अगर दूसरी डायरेक्टरेट से हैं या दूसरी स्टेट डिस्ट्रिक्ट से हैं और जानना चाहते हैं कि आपके एनसीसी के फॉर्म कब निकलेंगे, तो अगर इसकी आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे जाइए, वहाँ पे सर्च करिए प्राउड ग्रुप ऑफ एनसीसी, या फिर डायरेक्टली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया होगा, वहाँ से आप हमारे इंस्टाग्राम के ऊपर ज्वाइन कर सकते हैं और दूसरा Telegram पे हमको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों जगह के ऊपर मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन डाल देता हूं। जहां पर भी जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है एनसीसी की कि यहां पर एनसीसी के फॉर्म निकले हैं, तो सबसे पहले आपको proud group of NCC Instagram page और proud group of NCC Telegram channel के ऊपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आज की वीडियो को हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो कौन सी एनसीसी के ये फॉर्म निकले हैं? ये फॉर्म निकले हैं एनसीसी नवल विंग के। कौन सी विंग के? एनसीसी नवल विंग के यहाँ पे फॉर्म निकले हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या बात है भाई, यहाँ पे रिक्रूटमेंट जो होगी वो will be conducted at number one naval unit NCC on Monday six September 2021। तो 6 सितंबर 2021 को, ठीक है, 6 सितंबर 2021 को जो है आपकी यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाली है, आपकी यहाँ पे भर्ती होने वाली है। सुबह कितने बजे? 9 बजे। तो 900 आवर्स के ऊपर आपकी क्या होगी, यहाँ पे भर्ती होगी। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, कहाँ पे पहुँचना है, किस तरीके से सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वीडियो को पूरी देखना पहले, ठीक है, तभी आप समझ पाओगे चीज़ों को। आधी अधूरी जानकारी हमेशा खतरनाक होती है, तो कृपया करके वीडियो को पूरी देखना। अब यहाँ पे सम जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो यहाँ पे नीचे दी गई हैं। वे क्या क्या हैं जनरल इंस्ट्रक्शन? पहली बात तो आपका होगा written exam. Written exam conduct किया जाएगा साढ़े नौ बजे। नौ बजे आपको पहुंचना है, साढ़े नौ बजे आपका रिटन एग्जाम होगा। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि सर रिटन एग्जाम के अंदर क्या पूछा जाएगा। तो देखो, रिटन एग्जाम की अगर हम बात करते हैं तो रिटन एग्जाम के अंदर बेसिकली तीन चीज़ें पूछी जाती हैं। एक तो नॉर्मल जीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दूसरा आपसे क्योंकि ये नेवी नवल विंग है तो आपसे नेवी और फिर नवल एनसीसी, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और तीसरे आपसे डिफेंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और उसके अंदर भी स्पेसिफिकली नेवी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये है जीके के अंदर अगर हम बात करें तो स्पोर्ट्स का आपको ज़रूर पढ़ के जाना है, ठीक है। और जीके की तैयारी के लिए हर शाम साढ़े छः बजे सिक्स थर्टी पी एम के ऊपर रोज़ एक क्लास आती है जिसमें हम जीके के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम के अंदर एनसीसी के, उन सभी को वहां पर डिस्कस करते हैं। उसकी एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो सारे के सारी वीडियोज़ को आप एक साथ देख सकते हैं। उसकी जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो आपको नीचे मिल जाएगा, एनसीसी मॉडल पेपर के नाम से, ncc bharti exam model paper के नाम से। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें, उसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे जीके के, तो वो वीडियो आपको ज़रूर देख के जानी है। और एक और प्लेलिस्ट है NCC MCQ के नाम से, तो वो वाली प्लेलिस्ट भी आप देख के जा सकते हैं, आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी। तो ये चीज़ होगी आपके एग्ज़ाम की। यहाँ पे पहले एग्ज़ाम होगा और फिर एग्ज़ाम के बाद में आपका होगा फिजिकल एग्जामिनेशन। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि सर फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर क्या होगा, तो फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर आपकी रनिंग तो होती ही होती है, इस बात में तो कोई डाउट नहीं है। अब वो डिपेंड करता है उन पे कि वो पुशअप करवाते हैं, पुलअप करवाते हैं या फिर चिनअप, जो भी चीज़ें वो करवाना चाहें, ठीक है, सिटअप करवा सकते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पे हो सकती हैं। लेकिन रनिंग तो बेसिक है आपकी, होगी ही होगी। 1600 मीटर तो लगभग बॉयज़ की करवाई ही जाती है, गर्ल्स की अकॉर्डिंगली कम करवा ली जाती है या फिर उन्हें टाइम ज़्यादा दे दिया जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। यहाँ पे और इम्पोर्टेंट बात क्या है, और इम्पोर्टेंट बात ये है कि after completion of all examination, इसके बाद में क्या होगा। देखो पहले आपका क्या हुआ, ये वाला पॉइंट हमारा रह गया। पहले आपकी होगी, आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन, जिसके अंदर आपके क्वेश्चंस आएंगे जीके से रिलेटेड, एनसीसी से रिलेटेड और डिफेंस से रिलेटेड। फिर आपका होगा फिजिकल टेस्ट, ठीक है, और तीसरे नंबर पे आपका होगा इंटरव्यू। इंटरव्यू नॉर्मल होता है, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, आप एनसीसी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं या कंट्री के बारे में, आपके बारे में अपने आप को इंट्रोड्यूस करो, और ये सारी चीज़ें होती हैं। जब ये सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो एक मेरिट लिस्ट बनाएंगे, ठीक है, तीनों चीज़ों पे, भाई जिसने रनिंग में अच्छा किया और फिर जिसने टेस्ट में भी अच्छा किया और फिर जिसका इंटरव्यू भी अच्छा गया, तो उसके बेस के ऊपर सेलेक्ट किया जाएगा कैडेट्स को और उनके नेम जो है वो इन्फॉर्म किए जाएंगे ग्रुप के अंदर, लेटर बाद में बताएंगे, ठीक है। कौन सी यूनिट के लिए निकले ये, number one Bengal naval unit NCC, ये बात आपको ध्यान रखनी है। प्लेस कौन सा है, eight southern avenue lake range Kalighat, Kolkata, West Bengal. तो वेस्ट बंगाल के अंदर जो कलकत्ता है, कोलकाता जो है, वहां पर क्या है, ये एनसीसी के फॉर्म निकले हैं। टाइम क्या है, आपको सुबह नौ बजे वहां पर पहुंचना है, ये बात मैंने आपको पहले बता दिया है। अब एक मिनट और रुको, एक मिनट, अभी भी ऐसा हो सकता है कि आपके कोई डाउट बाकी हों इस चीज़ से रिलेटेड कि आप एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं, कौन-कौन एलिजिबल है इस चीज़ के लिए। आपके दिमाग में आ सकता है कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, तो एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर जूनियर डिवीज़न की हम बात करते हैं तो उसके अंदर नाइन्थ वाले ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हम सीनियर डिवीज़न की बात करें तो उसके अंदर अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, तो आप जो first year second year, first year वाले अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो सेकंड ईयर वाले जब ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपकी डिग्री चार साल की है तो, ठीक है, चार साल की डिग्री होती है तो सेकंड ईयर वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन ये डिपेंड करेगा यहाँ पर कि वन बंगाल एनसीसी जो नेवल यूनिट है वो किसको अलाउ कर रहे हैं यहाँ पे। तो अब आपको चाहिए कि इन्फॉर्मेशन की क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप Instagram पे जाएं, ये जो आईडी है, ईमेल नहीं यहाँ पे हम कहेंगे Instagram की जो आईडी है नितेश नीचे यहाँ पे और फिर सिंह और फिर स्लैश यहाँ पे और फिर 501, अगर इस आईडी को आप वहाँ पे सर्च करते हैं तो आप इन्हें डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं कि आप वहाँ पे आपका जो भी डाउट है इसको नेवल एनसीसी को ज्वाइन करने से रिलेटेड, तो आप ये पूछ पाएंगे और आपके जो डाउट हैं वो वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो I hope ये डाउट आपके क्लियर होंगे होंगे, आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। मैंने वैसे भी आपको बताया कि अगर सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि जैसे ही नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगी, जैसे ही नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगी तो वो चैनल के ऊपर आपकी मिस ना हो, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो ज्वाइन करना चाहते हैं, और जुड़े रहें इस तरह की और वीडियो के लिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.